अब हम बनाने जा रहे हैं चाइन स्टाइल में छोले के लिए हमने कडाई में ले लिया है तो टेबल स्पून घी घी को अच्छा सा गरम होता है इतने घी गरम होता है इतने हम तमाटर में अपना मसालिय डाल लेते हैं अब हमने हाँ पे टमाटर ले लिया है कम से कम पासच है इसमें डाल देंगे हल्दी मेरिच धनिया गरम मसाला और नमक नमक अपने टेस्ट के साब से डाल लेजेगे जब छोले उबालते हैं तो उसमें नमक डालते हैं और थोड़ी सी खटाई अब यहां पे गी गरम हो चुका है इसमें हमने डाल दिया था हिंक जीरा और थोड़ी सी कसूरी मेथी इससे टेस्ट और भी अच्छा आता है अब इनको अच्छी तरह भून लेने के बाद उसमें टमाटर की प्योड़ी डाल देंगे अब यहां ने डाल दिया तो माटर की प्योड़ी इसको अच्छी तरह है बून लेंगे बूने के बाद यह हमारे छोले कुछ ऐसे बैन रहते हैं यम्मियन टेस्टी है